दोनों अलग अलग हम दोनों पे आएंगे। पहला सवाल है जो हमने अभी तक क्या किया है। ये थर्ड झारखंड राज्य हिंदू धार्मिक न्यास बोर्ड का गठन हुआ। झारखंड सरकार माननीय hemant soren मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये गठन किया गया। यहाँ पे पहले ज़्यादातर समय भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही है। उसने हिंदू धार्मिक भावना के अनुरूप काम करने के लिए कभी इसके बारे में कोई चर्चा नहीं किया, कोई धार्मिक न्यास का गठन नहीं किया। उसको रेगुलेट करने के लिए, उसको तमाम चीज़ों को जानने के लिए उसने कभी कोई कदम नहीं उठाया। धार्मिक न्यास बोर्ड का गठन जब से हुआ है अभी थर्ड, हम लोग लगातार काम कर रहे हैं। दो बैठक हो चुकी है बोर्ड की, अभी तीसरी बैठक भी एक वीक के अंदर होने वाली है। जगह जगह पे हम देख रहे हैं कि न्यास के संपत्ति को बेचा गया है। देवघर में पहले सत्ताईस अट्ठाईस धर्मशाला हुआ करते थे, जहां गरीब श्रद्धालु अगर जाएं तो परिवार के साथ एक दिन बिता सकते थे, बाबा का पूजा करने के बाद वहाँ पे वहाँ रह सकते थे अपने परिवार के साथ। आज सात से आठ धर्मशाला वहाँ पे बेच दिया गया है गैर कानूनी तरीके से। वो हिंदू जनमानस का वो जमीन था, उसको मिली भगत करके वहाँ से बेच दिया गया और बेचकर उसमें होटल बना दिया गया है। आज कौन गरीब आदमी ढाई हज़ार तीन हज़ार का कमरा लेके वहाँ रह सकता है? तो हम लोगों ने फैसला लिया है कि जितने वहाँ पे गैर कानूनी तरीके से बेचा गया है उसको वापस हिंदू समाज के धरोहर के रूप में वहाँ लिया जाएगा और वहाँ पे वापस धर्मशाला बनाया जाएगा, जहाँ सौ रुपये दो सौ रुपये के मामूली पैसे पे जिससे मेंटेनेंस होगा, उस पैसे पे वहाँ पे गरीब व्यक्ति भी वहाँ रह सकेगा, परिवार के साथ दिन बिता सकेगा। ये सिर्फ एक जगह की बात नहीं है, जगह जगह पे लोग कुंडली मारकर एक मठाधीश बना के लोग बैठ गए हैं और मंदिर को अपना पर्सनल संपत्ति समझें। मंदिर किसी का पर्सनल जायदाद और संपत्ति नहीं है, वो पूरे तमाम हिंदू सम, ये जनमानस का है और हिंदू जनमानस के साथ उनके भावना के साथ वो लोग खिलवाड़ कर रहे हैं। यहाँ पे कई जगह पे हमने कल उदाहरण दिया था, हम लोगों के पास उदाहरण है महावीर स्थान पटना का, जहाँ पे एक मंदिर से वो अगर सही से चला तो एक विशाल मंदिर वहाँ बना। उस मंदिर के निर्माण के बाद आज तीन अस्पताल, Mahavir cancer hospital, Mahavir general hospital, Mahavir eye hospital, ऐसे वहाँ पे अस्पताल का चलन हो रहा है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।